जो right to health bill आ रहा है, इसके अगेंस्ट आप लोग जो प्रोटेक्शन कर रहे हैं तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे इस right to health bill के बारे में?
देखिए, मैं doctor Pradyum Sharma, Jaipur API chapter president. मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि ये right to health bill क्या है। पहले तो bill ही बड़ा मिसनोमर है, सबसे बड़ी बात है। right to health में पहले सबसे पहले तो फूड होता है, खाना सरकार दे नहीं पा रही, पानी होता है, पानी सरकार दे नहीं पा रही, प्रोटेक्शन सरकार दे नहीं पा रही। स्पेशली इन रिलेशन टू अगर मेडिकल हम बात करें, सरकार ये कहती है कि पहले तो प्राइवेट डॉक्टर्स लूट रहे हैं। हम आपको बताना चाहेंगे चिरंजीवी में फ्री योजना में भी हम काम कर रहे हैं, आर जी एच एस में हमारी पाँच सौ रुपये फीस थी, हम सौ रुपये में भी काम कर रहे हैं, जैसा सरकार कह रही है, क्योंकि हमारा जो धर्म है, हमारा ध्येय है जनता की सेवा करना। अगर हम निष्कर्ष तौर पे are to H की बात करते हैं तो ये जनता का अहित है, सबसे बड़ा इसमें जनता को नुकसान है। गवर्नमेंट इतने बड़े बड़े सेंटर्स, हॉस्पिटल, कॉलेज खोलती है, ट्रेनिंग देती है, वर्कशॉप ऑर्गेनाइज करती है, आधुनिक उपकरण देती है कि आप स्पेशल ट्रेनिंग लीजिएगा, स्पेशल ट्रेनिंग के साथ इनको इस्तेमाल करिएगा।
तो इसमें जनता का क्या क्या नुकसान है?
नुकसान ये है, जैसे मैंने एमडी में मेरा मेडिसिन है, फोर्टी ईयर्स से मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ। आज मुझे कहते हैं आप डिलीवरी करिएगा। डिलीवरी को मैंने फोर्टी ईयर्स पहले कुछ डिलीवरी कराई थी अपनी इंटर्नशिप के समय, लेकिन अब मैं नहीं करा सकता। डिलीवरी एक जच्चा बच्चा दो लाइफ का सवाल है, मुझे आता नहीं है। अगर मैं कराता हूँ तो it is a crime to the patient, number one. मैं नहीं कराता तो सरकार कहती है हम कहना नहीं मानते। अगर हम कराते हैं तो कंज्यूमर कोर्ट कहता है आपने कैसे कराया। तो हमें यही समझ नहीं आया ना करना क्या है। एक ऐसी दुविधा है, जैसे इंजीनियर से आप डॉक्टरी करा लो, डॉक्टरी से कहो तो भैया मकान बना, बिल्डिंग बना, अंडरपास बना। तो ऑफ्थेल्मोलॉजी पास जाता है, डिलीवरी कराओ, डिलीवरी आ जाती है, मेरा कैटरेक्ट का ऑपरेशन कर दो। अरे भाई आप गहलोत साहब, आप हमारे माँ बाप हो, आप कंफ्यूज हो गए। आप इतने कंफ्यूज क्यों हो गए कि आप विभागों को ही नहीं पहचान रहे। आप ऐसा करिए, अपना फाइनेंस का काम होम को दे दीजिएगा, होम का काम आप डिफेंस को दे दीजिए, डिफेंस का काम रूरल को दे दीजिए। आप विभाग क्यों बनाते हो? आप विभाग जो बनाते हो एक उसका सॉल्यूशन है, लेकिन आज की तारीख में आप इतने कंफ्यूज हो गए, हर एक से हर काम कराना चाहते हो। तो ऐसा करिएगा, ये सुपर स्पेशलिटी बंद करिएगा। आप केवल एमबीबीएस करके सबको डॉक्टरों खुला छोड़ दो, तुम्हारी इच्छा है जो करो, मारो काटो मजे करो, हम तुम्हारे साथ हैं। क्यों क्या धरा है? दूसरा सबसे बड़ा नुकसान क्या हो रहा है, एग्जिस्टिंग हॉस्पिटल इस bill के आते ही तीस परसेंट हॉस्पिटल कुछ ही समय में बंद होने लगेंगे, लड़ाई झगड़े शुरू होने लगेंगे। लोग कहेंगे कि आपको जब कहा गया है कि आप डिलीवरी कराइएगा, आप मेरा कैटरेक्ट का ऑपरेशन करेगा, मैं कहता हूँ मेरे पास औजार नहीं है, मुझे नहीं मालूम कैटरेक्ट ऊपर होता है नीचे होता है, मैं कैसे करूँगा। मैं नहीं करता तो गहलोत साहब नाराज़, उनकी फ़ौज आकर के मुझे जेल में डाल देगी।
कराता हूँ तो पहले तो मरीज वाले मारेंगे, आपने कैसे कर दिया। तीसरी चीज़ है कंज्यूमर कोर्ट करते हैं, अरे भाई आप ऑफ्थेल्मोलॉजिस्ट नहीं हो, आपने किया कैसे? तो ये गहलोत साहब को इतना कंफ्यूजन कैसे हो गया? ये आप विभागाध्यक्ष विभाग क्यों बनाते हो? मन बना विभाग, आप चीफ मिनिस्टर छोड़ करके सारे काम कर लो ना, हरिजन समाज को संभाल लो। आप आप अपने घर में खाने वाले को कहोगे तू भैया बाहर यार गेट संभाल, और गेट वाले को कहोगे तू खाना बना, कैसे होगा? दूसरा सबसे
देखा जाए तो मेडिकल डिपार्टमेंट खुद ही कंफ्यूज है कि डॉक्टर से करवाना क्या है।
जी हाँ, सबसे बड़ी बात कहने को यह है, बाहर का कोई डॉक्टर नहीं आएगा। राजस्थान का मेडिकल डेवलपमेंट बिल्कुल ख़त्म हो चला है और ख़त्म हो जाएगा। पूरे देश में राजस्थान का नाम मेडिकल चिकित्सा क्षेत्र में गर्त में चला जाएगा। बड़े बड़े कॉम्पिटेंट डॉक्टर्स जो आना चाहते हैं, जो बड़े बड़े हॉस्पिटल कॉलेजेस खोले हैं, उनमें कौन काम करेगा? एनाटमी के तो जगह तो फिजियोलॉजी पढ़ा दो आप, फिजियोलॉजी की जगह आप उसको मेडिसिन पढ़ा दो। अरे भाई गहलोत साहब कंफ्यूज क्यों हो रहे हो? आपने सब्जेक्ट जो दिया है एनाटमी एनाटमी, ENT ENT,
अगर किसी केस में बाहर के डॉक्टर्स को यहाँ पे बुलाना पड़े तो वो नहीं बुला सकती प्राइवेट हॉस्पिटल।
अरे यहीं के चले जाएंगे बाहर। अगर मैं कहता हूँ किसी भी आदमी को चेस्ट पेन हो गया, गहलोत साहब को हो गया, उनको बचाने वाला कोई नहीं मिलेगा। जो मिलेगा इनकॉम्पिटेंट मिलेगा। गायनोकोलॉजी से इनका हम तो एंजियोप्लास्टी कराते हैं गहलोत साहब से, बड़े खुश होंगे कि नहीं होंगे? तब क्या होगा? कहने का मकसद है गहलोत साहब बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो चुके हैं। मुझे लगता है इनके ऊपर आयु का असर आ गया है। तो मेरा इनसे करबद्ध निवेदन ही है कि अगर आपको डिमेंशिया हो रहा है तो कृपया आप अपनी दिमाग के डॉक्टर से इलाज कराइए, लेकिन प्रदेश को गर्त में न जाने दें। हमारा आपसे कभी कहना ही है कि हम आपसे एक जस्टिफिकेशन रहता है, हम आपके बच्चे हैं, प्रदेश के हम बच्चे हैं, प्रदेश की हम सेवा करना चाहते हैं, तो सेवा का मौका दो। हमें गलत काम करने के लिए बाध्य नहीं कर रहे। ये तो ऐसा आ गया इंग्लिश के समय, हाथ में चेन बांध दो, पीछे से कोड़ा मार रहा है, तू ये काम कर। अरे भाई जिसके लिए जो कॉम्पिटेंट है वो काम करो, आप भी अपने विभाग बदल दो। कहने का मकसद है इतना बड़ा कंफ्यूजन चल रहा है, प्रदेश का सत्यानाश हो चला है, और ये सोचते इलेक्शन में वोट मिलेंगे। मैं ये कहता हूँ वोट मिले आप दोबारा चीफ मिनिस्टर बन जाओ, लेकिन मैं कभी नहीं, कोई नहीं चाहता इस देश का आप सत्यानाश करो। ये काला अध्याय है, इसको आप बिल्कुल वापस लेना चाहिए।